कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। R2 Defence Academy में आपका स्वागत है। Indian Navy ssr/aa की next Vacancy August 2022 की कब आने वाली है, इस पे हम विशेषकर चर्चा करने वाले हैं। तो आज का वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है सभी कैंडिडेट के लिए जो air force, navy and coast guard का तैयारी करते हैं। उससे पहले रिक्वेस्ट है, यदि चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि air force, navy, coast guard से रिलेटेड अपडेट मिस न कर पाएँ। मैं इस वीडियो के माध्यम से अगस्त 2022 बैच का जो है आपका Indian Navy ssr/aa की न्यू Vacancy आने वाली है, उसमें एज लिमिट क्या रहने वाला है, सिलेक्शन प्रोसेस और एग्जाम पैटर्न क्या होता है एंड अदर चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। तो ज़्यादा समय न बर्बाद करते हुए सीधे आपके टॉपिक पे आते हैं। देखिए, पेपर आपका जो है कि ऑनलाइन होने का चांस बनता है 90%, ठीक है, क्योंकि इससे पहले कोविड नाइन्टीन का एक बहाना था Indian Navy की तरफ से कि कोविड नाइन्टीन है, इसकी वजह से हम नहीं करा पाएंगे, ठीक है। तो अब जो है कि कोविड नाइन्टीन का 2022 में बहुत सारे एग्ज़ाम हो रहे हैं और होंगे भी। देखिए, रेलवे ग्रुप डी का भी एग्ज़ाम होगा, एसएससी का एग्ज़ाम होगा, C H S L, C G L and M T S and other चीज़ों का जो है कि एग्ज़ाम होने वाला है, वो भी ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा। कोविड नाइन्टीन का कोई भी बहाना नहीं किए हैं एसएससी और रेलवे ने, ठीक है। तो नेवी देखिए, Indian Navy अगर बहाना कर ले कि कोविड नाइन्टीन के वजह से मैं आपका जो है कि पेपर रिटन एग्जामिनेशन ले रहा हूँ, तो एक बहाना हो जाएगा, बहुत बढ़िया धोखा हो जाएगा आपके साथ, ठीक है। तो हमें लगता है कि 90% चांस बनता है। आप भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि क्या आपको लगता है कि ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा। देखिए, टाइम भी देखिए काफ़ी मिल रहा है। ये Vacancy आपकी अप्रैल में आ जाएगी, अप्रैल 2022 में। तो ये मत सोचिएगा कि बहुत ज़्यादा समय है, मैंने तो लिख दिया है आपके थंबनेल में कि जल्द ही आने वाली है, तो मैं ये नहीं कहूँगा कि आज ही आ जाएगी, नहीं, समय लगेगा। देखिए, 3 से 4 महीने बाद आपके जो है कि अप्रैल में आपकी Vacancy आ जाएगी और एक महीने बाद, सॉरी, कुछ दिन बाद आपका जो है कि ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। फिर आपका जो है कि एक, एक से दो महीने बाद, सॉरी, एक महीने बाद ऑनलाइन फॉर्म भरने के बाद एक महीने का आपका समय मिलता है, फिर आपका एग्जाम हो जाता है, फिर फिजिकल, मेडिकल एंड अदर्स चीज़ें जो है कि लिया जाता है, क्योंकि अगस्त में आपको जो है कि ज्वाइनिंग देना होता है Indian Navy ssr/aa के लिए, अगस्त 2022 बैच के लिए। तो देखिए, आपको मैं बता दूं भाई मेरे कि देखिए समय बहुत कम है, 4 महीने ये बहुत कम है, ठीक है। 4 महीने का समय मिल रहा है। अगर साल भर का जो कोर्स होता है Indian Navy ssr/aa air force का जो कोर्स होता है, एयरफोर्स का मान लीजिए ही साल भर का कोर्स होता है, लेकिन यदि आप 4 से 5 महीने में, तो इसलिए तो मैंने कहा जल्द आ रही है, तो जल्द का मतलब यही समझिए कि 4 महीने का बहुत कम समय है, जल्द ही आ जाएगी। तो 4 महीने में अपना जो है कि कवर कर लीजिए ताकि आपको टाइम मिले तो आप जो है कि वर्दी पहन लें Indian Navy का, ठीक है। तो 4 महीने का समय है अपना, तो तैयारी करते रहिए। जो भी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ सिलेबस क्या होता है, देखिए सिलेबस ही पहले अब मैं बता दूँ आपका। देखिए जी के जी एस And current affair, current events. मैं आपको इस पर भी वीडियो बनाऊंगा जल्द ही, क्या क्या कैसे आता है कि G K G S and current affair, ठीक है। तो डेली जो है कि डिफेंस से रिलेटेड अपना जो है कि करंट अफेयर याद करिए। जी के जी एस जो है हिस्ट्री, भूगोल एंड अदर चीज़ें मैं आपको कराऊंगा। जी के एंड जी एस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं। ये देखिए जी के जी एस से 25 क्वेश्चन आते हैं और आपको 25 नंबर मिलता है। वन पॉइंट वन, एक बटा चार आपका जो है कि माइनस पॉइंट होता है, two point zero point two five जो है कि माइनस आपका कटता है। तो ये आपका होता है जी के जी एस से। फिर आपका टेक्निकल मैथ आता है जो कि ट्वेल्थ लेवल का होता है, ठीक है। तो आपका जो कि 25 क्वेश्चन आते हैं, 25 नंबर आपको मिलता है, एक बटा चार आपका जो है कि माइनस मार्किंग होती है। फिर इसके बाद फिजिक्स की बात करें तो ये भी ट्वेल्थ लेवल आपका जो है कि फिजिक्स आता है, 25 नंबर का आता है, 25 क्वेश्चन आते हैं, 25 क्वेश्चन आपको 25 नंबर मिलने वाले हैं। फिर इसके बाद इंग्लिश का आता है, इंग्लिश आपके भी वही होते हैं, सिंथेटिस, नॉन वर्बल, सॉरी जो है कि non verbal and noun pronoun and other चीज़ें मैं आपको सिलेबस ही बता दूंगा क्या होता है, ठीक है। तो 25 क्वेश्चन आते हैं एंड 25 नंबर आपको मिलने वाले हैं, एक बटे चार आपका जो है कि माइनस मार्किंग है। तो टोटल मान लीजिए तो 100 क्वेश्चन आपका मान लीजिए क्या आता ही है, 100 क्वेश्चन आते हैं आपको जो है कि 100 क्वेश्चन सभी चार भागों में बटा होता है, 25 25 25 25 मैंने बता दिया है आपको, math, physics, English and G K G S. तो आपको तैयार कर लेना है इन चीज़ों को। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको सिलेबस, यदि आपकी रिक्वायर होगी तो, मतलब आपकी जो है कि आप कहेंगे, ऐसे नहीं मैं बन, बता दिया आपको पता है सिलेबस, तो ऐसे नहीं, आप कमेंट बॉक्स में कहेंगे कि हाँ हमें सिलेबस की आवश्यकता है तो मैं बनाऊंगा। यदि आप ऑलरेडी जानते होंगे तो नहीं बनाऊंगा, ठीक है। इसके बाद मैं आपको बता दूं सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है। देखिए कोविड नाइन्टीन बहाना ना हो तो इस बार देखिए ऑनलाइन एग्जाम होगा। ऑनलाइन एग्जाम होने के बाद एक महीने, सॉरी पंद्रह से बीस दिन बाद रिजल्ट आ जाता है। फिर जो है कि पंद्रह से बीस दिन बाद आपको जो है कि फिजिकल हो जाता है। फिजिकल के बाद यदि पास कर लेते हैं तो फिजिकल के बाद आपका मेडिकल होता है। मेडिकल के बाद फाइनल मेरिट लिस्ट बनता है, फाइनल मेरिट लिस्ट बनता है। फिर जो है कि अगस्त बैच है तो लास्ट अगस्त जाते जाते आपको जो है कि ज्वाइनिंग लेटर मिल जाता है पोस्ट के वाइज। आगे की आगे बात करें एग्जाम पैटर्न तो बता दिया, सिलेक्शन प्रोसेस, एज लिमिट की बात करें तो देखिए इससे पहले जो फरवरी 2022 बैच की जो Vacancy आई थी आप देख लिए हैं, फाइनल मेरिट लिस्ट भी आ चुकी है, आज ही आई है फाइनल मेरिट लिस्ट। तो मैंने सोचा कि आपको बता दूं कि नेक्स्ट Vacancy कब आने वाली है। आई होप कि मुझे उम्मीद है कि आपको पता होगा, लेकिन कुछ कैंडिडेट को ऐसा भी है कि नहीं पता है। तो गाइस सबको लेकर चलना है मेरे प्यारे भाई, मैं सबको लेकर चलूँगा, जितना भी मुझे, मैं आपका जितना भी सपोर्ट करूँ आप अपना प्यार बनाए रखिएगा, ठीक है। फरवरी 2022 बैच का ये है as a sailor S S R double A का ये नोटिफिकेशन है। ये मत समझिएगा कि नया है, नहीं नया नहीं है, जब आएगा तो मैं इस विस्तार से आपको बताने वाला हूँ। एलिजिबिलिटी कंडीशन की बात करें तो इंडियन होना चाहिए, ठीक है, आप जो हैं कि भारतीय नागरिक होना चाहिए, यही आपकी एलिजिबिलिटी कंडीशन है। एंड अलाइन जो होगा तो उसके लिए एलिजिबिलिटी कंडीशन जो है कि अलग हो जाएगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो डबल के लिए टेन प्लस टू आपका मतलब ट्वेल्थ होना अनिवार्य है, सिक्सटी परसेंट मार्क्स अनिवार्य होना चाहिए, मतलब मार्क्स आपका होना चाहिए सिक्सटी परसेंट, ठीक है, तभी आप डबल ए के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। एस एस आर के लिए टेन प्लस टू मतलब बारह आपका पास होना चाहिए, मैथ फिजिक्स एंड अदर चीज़ें। पचास परसेंट मार्क्स है, टोटल पचास परसेंट है ट्वेल्थ में, तो डबल सॉरी एस एस आर के लिए जो है कि फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ये एलिजिबिलिटी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात है। देखिए मैं शॉर्ट वे में आपको बता रहा हूँ, फिर भी कोई डाउट है तो अवश्य पूछिएगा, ठीक है। एज लिमिट की बात करें तो इससे पहले जो है कि अगस्त सॉरी फरवरी बैच की है, तो नेक्स्ट Vacancy जो आएगी अगस्त बैच की आएगी, तो सिक्स मंथ इंक्लूड कर लीजिएगा। जैसे मैं आपको इंक्लूड करके बता दे रहा हूँ, एक फरवरी दो हज़ार दो दिया गया है, तो इसमें सिक्स मंथ और भी इंक्लूड करेंगे तो एक जून एक जून दो हज़ार दो से लेकर इकतीस इकतीस यहाँ जून फरवरी जून, ठीक है, तो इकतीस जून आपका जो है कि इकतीस जून दो हज़ार पाँच के बीच आपका जो है कि ये होगा, ठीक है, इसी के बीच आपका जो है कि एज लिमिट होगा। इसी के बीच नहीं, मैं आपको बता दूं एक जून एक जून दो हज़ार दो से लेकर इकतीस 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 जुलाई, ठीक है, इकतीस जुलाई जुलाई 2005 के बीच, ठीक है, तो इसी के बीच आपका जो है कि एज लिमिट होना चाहिए, तभी जो है कि फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। उम्मीद है कि आपको ये सब डाउट क्लियर हो चुका होगा। पे एंड अलाउंस की बात करें, देखिए इस पहले आप जो है कि पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, सैलरी तो उतना मिलेगी कि आप खुश हो जाएंगे, ठीक है। ये सब तो अलग बात होती है कि इकतीस हज़ार ये अच्छे थे, मतलब पंद्रह सौ रोज़ का मिलता है बेसिक पे, बेसिक पे नहीं सॉरी बेसिक पे तो ये सब दिया गया है इक्कीस हज़ार, ठीक है, इक्कीस हज़ार छः सौ ये सब चीज़ें दिया गया होगा बेसिक पे इक्कीस हज़ार सात सौ। लेकिन मैं बता दूँ जब आप ट्रेनिंग के बाद आप सर्विस करने लगेंगे उसमें, तो आपको बता दूँ कि पंद्रह सौ पंद्रह सौ रुपया रोज़ का बने, मतलब पैंतीस से चालीस हज़ार रुपया आपको मिलने वाला है पर मंथ, इतना होता है सैलरी, ठीक है। सब मिलाकर ये तो बस बेसिक पे बताया गया ना इक्कीस हज़ार सात सौ, इसमें D A H R A and other चीज़ें आपको जो है कि भत्ता बन जाता है। पर टोटल बात करें मिलाकर तो आपका जो कि पैंतीस से चालीस हज़ार आपका सैलरी बन जाती है। फिर आपको जो है कि प्रमोशन की बात करें नेक्स्ट तो आपके सैंतालीस हज़ार से स्टार्ट होता है, डेढ़ लाख तक आपका प्रमोशन हो सकता है। मतलब आप पढ़ते लिखते रहें तो आपका जो है कि ऑफिसर संग जा सकते हैं। छूट की बात करें तो देखिए during the entire period of training, training के दौरान आपको जो है कि बुक्स मिलेगा पढ़ने के लिए, पढ़ने के लिए मटेरियल्स जो भी होंगे आपको मिलेगा, uniforms and foods and accommodation and other चीज़ें आपको जो है कि ट्रेनिंग के दौरान जो भी छूट मिलने वाली है, बहुत सारी छूट मिलती है। फिर आपका जो है कि मेडिकल ट्रीटमेंट सब कुछ जो है कि आसानी से मेडिकल फिट रहेगा आपका, ये तो मैं मानता चल। Leave travel concession for self and dependents, group of housing benefit, बहुत सारी चीज़ बहुत छूट मिलती है आपको। देखिए कैंटीन की सुविधा मिलती है एंड अदर चीज़ें। इंश्योरेंस कवर की आपकी बात करें तो एल आई सी आपका पचास लाख तक हो जाएगा, जीवन बीमा।
तो ये चीज़ें हैं, ठीक है। सिलेक्शन क्राइटेरिया की बात करें तो देखिए मैंने बता दिया है, देखिए तो कोविड नाइन्टीन का एक बहाना था, लेकिन जो है नेक्स्ट Vacancy आएगी, हो सकता है नाइन्टी परसेंट चांस बनता है कि ऑनलाइन आपका एग्जाम हो। रिटन एग्जामिनेशन ये तो मान लीजिए कोविड नाइन्टीन का बहाने की वजह से। पी एफ टी की बात करें, नेक्स्ट आपका एग्जाम होने वाला है ऑनलाइन, ठीक है। आप टेंशन मत लीजिए, अपना पढ़ाई कीजिए। देखिए इतना भी मत क-, सोच लीजिएगा कि नहीं ऑनलाइन एग्जाम हो, क्योंकि देखिए Indian Navy है, मैं तो ये इतना भरोसा भी नहीं करता हूँ, क्योंकि कब मूड घसक जाए ऑनलाइन के रिटर्न एग्जाम ही ले ले, मैं तो उतना परसेंट विश्वास नहीं करता हूँ जी, क्योंकि हमेशा एक्सचेंज होता रहता है, कभी ऑनलाइन एग्जाम होगा तो कभी कोविड नाइन्टीन की वजह से थोड़ा दिक्कत हो गया था, लेकिन तो विश्वास नाइन्टी परसेंट चांस है कि विश्वास कर लीजिएगा, क्योंकि जो है कि कोविड नाइन्टीन का बहाना नहीं रहा। क्वालिफाइंग फिजिकल फिटनेस टेस्ट, ठीक है, तो एयरफोर्स में मैं कहूँगा कि ऑनलाइन एग्जाम होता है, आप मन से, मन धन तन से करिए। इस समय थोड़ा एयरफोर्स का जो है कि गड़बड़ा गया सब कुछ व्यवस्था कोविड नाइन्टीन की वजह से एंड अदर चीज़ें। देखिए रिजल्ट भी नहीं आ रहा है, नई इनरोलमेंट लिस्ट, नई न्यू Vacancy आ रही है। काफ़ी जो स्टूडेंट बाहर जाकर पढ़ाई कर रहे हैं एस्पिरेंट, तो काफ़ी दुख होता है इन चीज़ों को बोलने और बतियाने में, बहुत दुख होता है। P F T will be test मतलब सोलह सौ मीटर आपको रनिंग करना होगा सात मिनट में, ये सब कर लेंगे आपको। बीस आपका उठक बैठक होता है, दस आपका पुशअप होता है, अंडर अंडरस्टैंडिंग पी एफ टी। तो पी एफ टी आपको समझ में आ गया होगा, सात मिनट में आपको सोलह सौ मीटर एंड बीस आपको उठक बैठक, दस आपको पुशअप मारना होता है, बस इतना ही है फिजिकल में, ज़्यादा कुछ है नहीं, ठीक है। तो मेडिकल आपका जो है कि सब कुछ ठीक होना चाहिए, ठीक है। आपके हाथ में पसीना नहीं होना आना चाहिए, मिनिमम हाइट आपका एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होना चाहिए, चेस्ट आपका पाँच सेंटीमीटर फूलना चाहिए एंड आई का प्रॉब्लम आपका थोड़ा कम होना चाहिए, सिक्स बाई सिक्स या six by six by six होना चाहिए, ठीक है। सिक्स बाई सिक्स आपका जो है आँख सिक्स बाई सिक्स होना चाहिए, तभी जो है कि चश्मा लगा कर देख रहे हैं तो सिक्स बाई नाइन भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। तो गाइस वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।